Hello friends, you all are amazing and welcome to the book channel. क्या आप सुख की तलाश में हैं? क्या आप जीवन में सुखी होना चाहते हैं? क्या आप जानना चाहते हैं सुखी होने का सीक्रेट जो भगवान कृष्ण ने shrimad bhagavad gita में बताया है? तो फिर इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। अगर कोई आकर आपसे कहे कि सुखी कैसे होना है मैं जानता हूं तो, तो आप तुरंत कहेंगे कि जल्दी से बता दे, क्योंकि इस सुख की तलाश में मैं बरसों से घूम रहा हूँ। पर दोस्तों, सच तो ये है कि एक इंसान के लिए जो बात सुख की है वही बात दूसरे इंसान के लिए दुख का कारण बन जाती है। चलिए इस बात को एक एग्जाम्पल की हेल्प से समझने की कोशिश करते हैं। एक इंसान के घर बेटे का जन्म होता है और वो मिठाइयाँ बांटता है, तो क्या बेटे का जन्म होना सुख की बात है? अब आप कहेंगे हाँ, क्यों नहीं। तो चलिए मान लेते हैं कि बेटे का जन्म होना सुख की बात है, पर दूसरे किसी इंसान के घर बेटे का जन्म होने पर वो उदास हो जाता है और पूछने पर पता चलता है कि यह उसका तीसरा बेटा है। इसीलिए बेटे का जन्म होना हर किसी के लिए सुख की बात नहीं है। सुख की निश्चित व्याख्या देना कठिन है, पर भगवान श्री कृष्ण ने shrimad bhagavad gita के पांचवें अध्याय के तेईसवें श्लोक में इस कठिन व्याख्या को भी बहुत सरल भाषा में बताया है। भगवान श्री कृष्ण ने सुख क्या है वो इतनी सरल भाषा में बताया है कि कोई भी इसे समझकर सुखी हो सकता है। भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि यदि कोई मनुष्य भौतिक इंद्रियों के आवेगों को काबू में करके वासना और क्रोध के आवेगों को रोक सकता है तो वो इंसान जगत में सुखी है। तो चलिए दोस्तों, भगवान कृष्ण की कही इसी बात को थोड़ा डिटेल में समझने की कोशिश करते हैं। हमारी इंद्रियां हर वक्त हमारे पास कोई ना कोई कार्य करवाती रहती है। इसके फलस्वरूप हमें सुख या दुख की प्राप्ति होती है। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपका बाहर घूमने जाने का मन है और आप अपने घर वालों से कहते हैं कि चलिए आज बाहर घुमाते हैं और कुछ एंजॉय करते हैं, अगर सब मान जाते हैं तो आप बहुत खुश हो जाते हैं, जो कि हमारे लिए खुशी की बात है। पर अगर सब नहीं मानते तो हम दुखी हो जाते हैं या फिर उदास हो जाते हैं। इसीलिए भगवान कृष्ण बताते हैं कि जिसने भी अपनी इच्छाओं और आवेगों को रोकना सीख लिया वो सुखी है। जीवन में अगर हम सच्चे मन से अपनी इच्छाओं को नियंत्रित करेंगे तो हम कभी भी दुखी नहीं होंगे और सुख हर वक्त हमारी मुट्ठी में होगा। सुख और दुख दोनों को समान रूप से देखने पर ही हम हमारे क्रोध और वासना को नियंत्रित कर सकते हैं। सुख से आगे बढ़कर भगवान श्री कृष्ण हमें अध्याय पाँच के चौबीसवें श्लोक में परम सुख का भी सीक्रेट बताते हैं। भगवान कहते हैं कि जो मनुष्य अंदर से सुखी, सक्रिय और पूर्ण आनंद का अनुभव करता है, वास्तव में वही सच्चे सुख का हकदार है।
मनुष्य एक विचित्र प्राणी है। वह अपनी आसपास की भौतिक चीजों में, पत्नी में, संसार में, पैसों में, सत्ता में आदि में सुख को खोजता रहता है। पर सच तो ये है कि सच्चा सुख, परम आनंद इंसान को अंदर से ही मिलता है और जब तक इंसान अपने अंतःकरण से खुशी नहीं महसूस करता तब तक वो क्षणभंगुर सुख देने वाली दुनियावी प्रवृत्तियों से कैसे सुखी हो सकता है। तो ट्राई करें और सुख को अपने भीतर ही अनुभव करें। तो दोस्तों, वीडियो के लास्ट में देखते हैं इस वीडियो में हमने कौन सी दो बातें सीखी जिसको ध्यान में रखकर हम सुखी हो सकते हैं। नंबर वन, अपनी इंद्रियों को वश में रखें, सुख आपकी मुट्ठी में होगा। नंबर टू, सुख को अपने अंदर ही खोजे, ना कि बाहर। सो फ्रेंड्स, कैसा लगा है वीडियो कमेंट में मुझे ज़रूर बताएं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस करें ताकि आपको हमारी आने वाली सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन मिल जाए। और अंत में वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री कृष्णा।